पाँच देशों का खुफिया संगठन Five Eyes क्या है, ये हम आपको यहाँ पर समझाएँगे, जिसके एक खुलासे से भारत और कनाडा के रिश्ते बिगड़े। तो आप यहाँ पर समझिए क्या है Five Eyes. भारत और कनाडा के बीच तल्खी पिछले साल जून के बाद शुरू हुई और इस तल्खी में Five Eyes alliance का नाम आया। क्या है ये संगठन, किस तरीके से काम करता है, हम आपको समझाएँगे। कनाडा और भारत के बीच तनाव चरम पर है और इस बीच भारत ने अपने छह डिप्लोमेट्स को वापस देश बुला लिया है और वहीं कनाडा के डिप्लोमेट्स को देश छोड़ने का आदेश दे दिया है। कनाडा और इंडिया के बीच तल्खी की शुरुआत पिछले साल जून में खालिस्तानी आतंकवादी नेता हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के बाद शुरू हुई। हरदीप सिंह निज्जर की कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया में एक गुरुद्वारे के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। कनाडा ने आरोप लगाया कि निज्जर की हत्या में भारतीय खुफिया एजेंसियाँ शामिल हैं। पीएम जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि कनाडा की खुफिया एजेंसियाँ कई महीने की गहन पड़ताल के बाद इस निष्कर्ष पर पहुँची कि निज्जर की हत्या में भारत का हाथ है। उन्होंने इस दावे के पीछे Five Eyes alliance का नाम भी लिया और कहा कि इस अलायंस से भी इनपुट मिला। क्या है Five Eyes alliance, ये अब आप यहाँ पर विस्तार से समझिए। Five Eyes alliance जिसने कनाडा को इनपुट दिया और फिर पूरे विवाद की शुरुआत हुई। जैसा नाम से ही साफ है कि ये पाँच देशों का एक संगठन है जो एक दूसरे के साथ खुफिया इनपुट साझा करते हैं और कई मामलों में साथ मिलकर काम भी करते हैं। इस अलायंस में अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा शामिल हैं। Five Eyes को दुनिया का सबसे ताकतवर इंटेलिजेंस नेटवर्क भी करार दिया जाता है। Five Eyes alliance के मैंडेट पर नजर अगर डालें तो उसमें ये कहा गया है कि संगठन में शामिल देश एक दूसरे को यानी पार्टनर कंट्रीज के साथ मल्टीलेटरल अरेंजमेंट के तहत इंटेलिजेंस इनपुट साझा करते हैं और इस अलायंस का सबसे बड़ा मकसद आतंकवाद को रोकना और नेशनल सिक्योरिटी के लिए काम करना है। कब और कैसे इस संगठन को बनाया गया ये भी आप जानिए। Five Eyes alliance की शुरुआत द्वितीय विश्व युद्ध के समय हुई और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब एलीड फोर्सेस जर्मनी और जापान के जासूसों से तंग आ गई थी तो उन्होंने इसका रास्ता ढूंढना शुरू कर दिया। एलीड फोर्सेस में शामिल ब्रिटेन और अमेरिका ने तय किया कि दोनों देश की खुफिया एजेंसियाँ साथ मिलकर काम करेंगी। उन्नीस में अमेरिका के वॉर डिपार्टमेंट और ब्रिटेन की एजेंसी के बीच एक समझौता हुआ जिससे ब्रूसा ब्रिटेन यूएसए अग्रीमेंट के नाम से जाना जा, हम सब जानते हैं। और इस एग्रीमेंट के बाद दोनों देशों के एक दूसरे के साथ इंटेलिजेंस इनपुट साझा करना शुरू कर दिया गया। इस तरह वो जर्मन और जापान का नेटवर्क तोड़ने में कामयाब भी रहे। द्वितीय विश्व युद्ध यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद भी ब्रिटेन और अमेरिका ने अलायंस को जारी रखने का फैसला किया। 1946 में इस एग्रीमेंट को नया नाम मिला UK USA, UK USA agreement. साल उन्नीस सौ उनचास में कनाडा इसका हिस्सा बना। फिर 1956 में न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल हो गए। द डिप्लोमैट के मुताबिक Five Eyes alliance कंट्रीज अपने पार्टनर के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए काम करती हैं और एक दूसरे के लिए इंटेलिजेंस इनपुट जुटाती हैं। Five Eyes का सचिवालय अमेरिका में भी है और ये अलायंस में अमेरिका की अमेरिका ही सबसे ज्यादा इंटेलिजेंस शेयर करता है। इसके बाद ब्रिटेन दूसरा देश है जो सबसे ज्यादा इंटेलिजेंस देता है। कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड की भूमिका बहुत सीमित ही है।
कितना पावरफुल है Five Eyes alliance, ये भी समझना जरूरी है। जासूसों का ये नेटवर्क कितना तगड़ा है, इसका एक उदाहरण साल 2001 की एक घटना से मिलता है। उस साल न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान गई हुई थी। रावलपिंडी में दोनों देशों के बीच वनडे मैच होने वाला था। मैच से अचानक पहले न्यूजीलैंड टीम ने ऐलान किया कि वो मैदान पर नहीं आएगी और फिर टूर्नामेंट छोड़ वापस अपने देश लौटने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान से लेकर इंटरनेशनल मीडिया तक हक्का बक्का रह गया कि आखिर न्यूजीलैंड ने ऐसा क्यों किया। बाद में पता लगा कि इसी Five Eyes alliance ने न्यूजीलैंड को इनपुट दिया था कि उन पर आतंकी हमला हो सकता है, इसीलिए न्यूजीलैंड टीम टूर्नामेंट से बाहर हो गई थी। तो आपने समझा कि Five Eyes alliance क्या है, जिसकी वजह से ये तलखियां देखने को मिली हैं, क्योंकि इसी की जो रिपोर्ट है, इसी का जो इनपुट है, वही तमाम जिक्र कनाडा के प्रधानमंत्री की ओर से भी किया गया, कनाडा की सरकार की ओर से भी किया गया, और किस तरीके से काम करता है और कौन-कौन से पांच देश हैं जो इसका हिस्सा हैं और किस तरीके से सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इसका गठन किया गया और तब से लगातार इनपुट शेयर करता है अपने पांचों देशों के अंदर। ये जानकारी आपको कैसी लगी और भारत कनाडा के रिश्तों पर क्या है आपका रुख, फीडबैक के जरिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।